Hi hello, 4 Sides TV में मैं शालीमार जायसवाल आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, इस वक्त बहुत बड़ी खबर आ रही है। जी हाँ, T20 world cup में टीम इंडिया की जीत से पूरा देश गौरवान्वित है। हर तरफ जश्न का माहौल है। भारत ने डेथ ओवर में अपना शानदार बॉलिंग की बदौलत साउथ अफ्रीका पर 7 रनों से जीत दर्ज की है। इस शानदार व धमाकेदार जीत पर पीएम मोदी व नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी सहित कई नेताओं ने टीम इंडिया को बधाई दी व उज्जवल भविष्य की कामनाएं दी है। इस खास मौके पर 4 Sides TV की ओर से टीम इंडिया को हार्दिक बधाई व शुभकामनाएं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारतीय क्रिकेट टीम को T20 विश्व कप जीतने पर जोरदार बधाई दी है और उन्हें चैंपियन करार देते हुए कहा है कि क्रिकेटरों ने विश्व कप के साथ साथ करोड़ों लोगों का दिल भी जीत लिया है। इस जीत के बाद प्रधानमंत्री ने रविवार को कॉल कर टीम इंडिया के खिलाड़ियों से व्यक्तिगत रूप से बात की और उन्हें बधाई दी। प्रधानमंत्री ने रोहित शर्मा को उनकी शानदार कप्तानी के लिए बधाई दी और उनके T20 career की सराहना की है। उन्होंने फाइनल में virat kohli की पारी और भारतीय क्रिकेट में उनके योगदान की भी सराहना की है। प्रधानमंत्री ने हार्दिक पांड्या के अंतिम ओवर और सूर्यकुमार यादव के कैच की भी तारीफ की और जसप्रीत बुमराह के योगदान को भी जमकर सराहा। इसके अलावा प्रधानमंत्री ने भारतीय क्रिकेट में शानदार योगदान के लिए टीम के कोच राहुल द्रविड़ का भी आभार जताया। इससे पहले टीम की जीत के तुरंत बाद प्रधानमंत्री ने सोशल मीडिया मंच एक्स पर एक पोस्ट में कहा, चैंपियंस हमारी टीम शानदार अंदाज में T20 विश्व कप लेकर आई है। हमें भारतीय क्रिकेट टीम पर गर्व है। आपने मैदान में कप जीता है और देश के हर गांव और गलियों में करोड़ों भारतीयों का दिल भी जीता है। उन्होंने उस रोमांचक मैच को ऐतिहासिक बताया जिसमें भारत ने दृढ़ निश्चय दक्षिण अफ्रीकी टीम को मात दी। प्रधानमंत्री ने कहा है कि 140 करोड़ से अधिक भारतीय हमारे सभी क्रिकेटर्स के प्रदर्शन पर गर्व महसूस कर रहे हैं। भारतीय पुरुष क्रिकेट टीम ने 17 साल का इंतजार खत्म करते हुए दक्षिण अफ्रीका को शनिवार को बेहद रोमांचक मैच में 7 रन से हराकर T20 विश्व कप का खिताब अपने नाम कर लिया। विश्व विजेता टीम इंडिया को 4 Sides TV सलाम करता है।